एक गाउं में एक जेसी बी रहता था एक दिन वो जेसी बी एक कीचड़ वाली रास्ते से होकर खेद से गुजर रहा था उसी गाउं में एक ट्रक भी रहता था ये अपने साथ धेर सारी सबजिया ले जा रहा था और वो भी उनी खेटों में से होकर गुजर रहा था अचानक से ट्रक कीचड़ में फस जाता है वो इसमें से बाहर नहीं निकल पा रहा था वो वहाँ पर अटग गया था और उसे बहुत चिंता हो रही थी जब जेसी भी खुशी खुशी चल रहा था उसने देखा कि एक ट्रक कीचड़ में फसा हुआ है वो ट्रक की मदद करने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है उसे पता लगता है कि ये तो वही ट्रक है जिसने एक बार सक्रे पुल पर उसे जाने के लिए रास्ता दिया था वही एक छोटी सी नदी के उपर एक सक्रा सा पुल था वो पुल इतना सक्रा था कि उसके उपर से एक बार में एक ही गाड़ी निकल सकती थी बुल्डोजर उस पुल को पार कर रहा था जैसे ही बुल्डोजर आदे पुल तक पहुँचा दूसरी तरफ से एक छोटा सा ट्रक आ गया ट्रक बुल्डोजर से बहुत तेज चल रहा था क्यूंकि वो बुल्डोजर जितना बड़ा नहीं था दोनों गाडियां आमने सामने आ गई और पुल के बीच में रुप गई क्यूंकि पुल के उपर से एक ही गाड़ी निकल सकती थी इसलिए दोनों में से एक भी नहीं चल पा रही थी और दोनों पुल के बीच में अटक गई हलो प्यारे ट्रक ये पुल तो दो गाड़ियों के लिए बहुत सक्रा है हम में से एक को रास्ता छोड़ना होगा ताकि हम दोनों पार हो सके हाँ बड़े भाईया ये तो मैं भी मानता हूँ कि ये पुल इतना सक्रा है कि हम दोनों पार नहीं हो सकते अब हम क्या कर सकते हैं इतने भारी वजन के साथ मैं पीछे नहीं जा सकता क्या तुम पीछे जाकर मेरे लिए रास्ता बना दोगे इससे मेरी बहुत मदद होगी और हम दोनों बिनादेरी के निकल सकते हैं आप चिंता मद कीजिये मेरे लिए आसान है तो मैं पीछे चला जाता हूँ और ये मेरी गलती थी आपको पुल पार करते हुए देखकर भी मैं यहां आ गया इसके बाद चुप वापन साता है और बुल्डोजर के लिए ग्रास्ता बना देता है पुल पार करने के बाद बुल्डोजर ट्रक के पास रुका और उसकी मदद के लिए उसे धन्यवाद कहा बहुत बहुत धन्यवाद मेरे मित्र तुम्हारी मदद से यह हो पाया दोनों गाडिया मुस्कुराती है और अपने अपने रास्ते चली जाती है हेलो दोस्त, क्या मैं तुम्हें याद हूँ? ओ हाँ बड़े भाई, हम एक बार एक सक्रे पुल पर मिले थे बिल्कुल, अभी तुम्हें क्या हुआ है? तुम अटके हुए क्यों हो? मैं एक खेट से आलू लाद कर वापस आ रहा था अचानक से मैं कीचर में फस गया क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? बिल्कुल दोस्त, चिंता मत करो उसके बाद JCB ट्रक के पाल जाता है वो अपना हाथ ट्रक के उपर रखके उसे खीचने लगता है अंततह ट्रक कीचर से पाहर आ जाता है बहुत बहुत धन्यवाद बड़े भाई कोई बात नहीं दोस्त, दरसल मैं कृटक क्यो हूँ? कि मुझे बदले में तुमारे मदद करने का मौका मिला बाई मेरे दोस्त दोनों अपने काम पर खुशी-खुशी चले जाते हैं प्यारे बच्चों, हमें कृटक यता का पार्ट सीखना चाहिए JCB ने ट्रक से मिली मदद को याद रखा और उसकी मदद की जब हम किसी की जरूरत में उसकी मदद करते हैं तो हमें वो मदद वापस मिलती है जब हमें मदद की जरूरत होती है हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा ओई भी वीडियो मिस नहों